दूसरा क्वेश्चन है हमारा कि एक रेखा ए बी है और उसका जो चुंबकीय दिक्मान के संदर्भ में जो क्रमागत हमारा दिक्मान दिया हुआ है वो 434.8 और माइनस तीन सौ बारह पॉइंट छः है। तो इसका क्या करना है हमको, सत्य यामोत्तर के संदर्भ में निर्देशांक ज्ञात करना है। यहाँ पे ट्रू यामोत्तर के संदर्भ में हमको ज्ञात करना है निर्देशांक। अगर चुंबकीय दिक्मान जो दिया है वो चुंबकीय दिक्मान इतना दिया हुआ है, तो इसको हम कैसे हल करेंगे। हल करने से पहले हम यहाँ पर जो चतुर्थांश है उसको बना करके रखेंगे ताकि जो चीज़ें हैं वो समझने में हमको आसानी होगी। नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, इससे ऊपर दोनों प्लस में रहेगा, इससे नीचे दोनों माइनस में रहेगा और इसके दाहिने साइड प्लस में और इसके बाएं साइड माइनस में। ये हमारा एक दो तीसरा और चौथा, ये चारों पाद हो गए। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे दिया है कि रेखा ए बी, जैसे हमने पहला सवाल बनाया ए बी को कुछ इस तरीके से लिखेंगे और चूंकि यहाँ पे जो मान दिया हुआ है वो चार सौ चौंतीस दिया हुआ है, ए का मान कुछ नहीं दिया है तो ए को हम मान लेंगे यहाँ पर जीरो जीरो के संदर्भ में लेकर चल रहा है तो इसको जीरो जीरो ले लेंगे और इसको चार सौ चौंतीस पॉइंट आठ और तीन सौ बारह दशमलव छः लेकर के चलेंगे। तो यहाँ पे आ, हम मान लेंगे ये हमारा नॉर्दिंग हो गया, ये हमारा ईस्टिंग हो गया, कुछ इस तरीके से हम मान करके हल कर रहे हैं यहाँ पे। तो इसको हम जब आ, इसका हम क्या करेंगे, अक्षांश हमको ज्ञात करना होगा ए बी रेखा का, ए बी का अक्षांश। तो ए बी का अक्षांश इसको घटाएंगे तो चार सौ चौंतीस पॉइंट आठ, तो ये खुद इतना ही रह जाएगा प्लस में। उसी तरह ए बी का जो भुजांक आएगा वो भुजांक आएगा वो कितना आएगा, घटाएंगे तो ये भी तीन सौ बारह दशमलव छः ही आ जाएगा। तो हमारा जो अक्षांश और भुजांक है उतना ही रहेगा। अब हमको दिशा ज्ञात करना है, तो दिशा ज्ञात करने के लिए हम सूत्र लगाएंगे टेन थीटा बराबर भुजांक बटा में अक्षांश। तो भुजांक हमारा कितना हो गया, माइनस तीन सौ बारह दशमलव छः प्लस चार सौ चौंतीस पॉइंट, इसको भाग देने पे आएगा हमारा तीन सौ बारह दशमलव छः भागे चार सौ चौंतीस पॉइंट आठ, तो ये हमारा आ गया जीरो दशमलव सात एक आठ। अब हमको यहाँ पे टेन थीटा बराबर हमारा मान कितना आ गया, दशमलव सात सौ अठारह। तो थीटा बराबर हम कैसे टेन इनवर्स कर देंगे, जीरो सात सौ अठारह, तो ये कितना आ जाएगा टेन इनवर्स दशमलव सात एक आठ, ये हमारा आ गया पैंतीस दशमलव छः सात आठ। अब जैसे हमने बताया था कि इसको कैसे हम डिग्री और मिनट में बदलें, तो ये जो मान दिया हुआ है इसको लेंगे पैंतीस दशमलव छः सात आठ और डिग्री वाला बटन दबाएंगे। जैसे हमने पिछले लेक्चर में बताया था, तो ये हमारा आ गया पैंतीस डिग्री चालीस मिनट और सेकेंड में आ रहा है तो इतना ही हम लेंगे यहाँ पर। अब हमारे पास जो ये चिन्ह है, अक्षांश और भुजांक का चिन्ह है, इस चिन्ह की सहायता से इसको हम देखेंगे कि किस पाद में ये पड़ रहा है। तो ये हम देखेंगे कि सबसे पहले जो हमारा अक्षांश है वो प्लस में है, मतलब कि ऊपर ही आएगा, और जो भुजांक है वो माइनस में। ये भी हमारा चौथा पाद में पड़ रहा है, इसी पाद में, चौथे पाद में पड़ रहा है। तो इसका जो दिशा का निरूपण के साथ हम इसको रिड्यूस बियरिंग में जब हम इसको लिखेंगे तो ये हमारा हो जाएगा नॉर्थ पैंतीस डिग्री चालीस मिनट वेस्ट। अब इसको हम होल सर्कल बियरिंग में बदलेंगे। होल सर्कल बियरिंग में बदलने के लिए फिर जैसे हम यहाँ पर देखेंगे कि ये नॉर्थ से कितना कोण बना रहा है, तो यहाँ से ये कोण कितना है इसको चेक करने के लिए पूरा कोण तीन सौ साठ डिग्री, उसमें से ये वाला कोण माइनस कर देंगे तो तीन सौ साठ माइनस पैंतीस डिग्री चालीस मिनट, तो ये हमारा मान कितना आ जाएगा, पैंतीस चालीस माइनस तीन सौ साठ डिग्री माइनस पैंतीस डिग्री सॉरी हाँ पैंतीस डिग्री चालीस मिनट, तो ये हमारा आ गया तीन सौ चौबीस डिग्री बीस मिनट। हमने जो यह होल सर्किल बियरिंग में जो मान निकाला है, यह होल सर्किल बियरिंग का मान जो है वो चुंबकीय दिक्मान जो यहाँ पर आठ डिग्री बारह मिनट वेस्ट का है उसके सहित है। तो उसको इसमें से जब हम माइनस कर देंगे तो हमको जो है ट्रू यामोत्तर के संदर्भ में निकालना है, तो हमको ट्रू दिक्मान पता चल जाएगा, अर्थात सत्य दिक्मान जो है वो हमको पता चल जाएगा। तो सत्य दिक्मान निकालने के लिए हम क्या करेंगे, सत्य दिक्मान निकालने के लिए हम तीन सौ, यहाँ पे जो मान आया है तीन सौ चौबीस डिग्री बीस मिनट में से घटा देंगे कितना, आठ डिग्री बारह मिनट। तो ये घटाने के बाद हमारा जो मान आएगा वो कितना आएगा, तीन सौ चौबीस डिग्री बीस मिनट माइनस आठ डिग्री इक्कीस मिनट। तो ये हमारा मान जो आ गया ये तीन सौ पंद्रह डिग्री उनसठ मिनट। ये हमारा सत्य दिक्मान, एक तो सत्य दिक्मान हमारा ये हो गया। अब जब हमको सत्य दिक्मान के बारे में पता है, अब हम क्या करेंगे कि रेखा की लंबाई को ज्ञात करेंगे। रेखा की लंबाई ज्ञात करने के लिए रेखा की लंबाई। रेखा की लंबाई को ज्ञात करने के लिए हमको कोई नया सूत्र नहीं याद करना है। यहाँ पे जो हमने सूत्र बताया था कि अक्षांश के बराबर क्या होता है, अक्षांश अर्थात Latitude बराबर होता है एल कॉस थीटा, ये सूत्र हमने बताया है। यहाँ पे हमको अक्षांश का मान जो है वो पता है कितना है, वो चार सौ चौंतीस दशमलव आठ, और यहाँ पे जो यल है वो भुजा की लंबाई है कॉस थीटा। थीटा का मान हम कितना लेंगे यहाँ पर, यहाँ पे जो हमारा ये मान 35 डिग्री 40 मिनट आया है, ये यहाँ पर हम ले लेंगे 35 डिग्री 40 मिनट। जो रेखा की लंबाई रहेगी, जैसे जो ये कोऑर्डिनेट है हमारा, ये चार भागों में जब बटा है तो जो रेखा की लंबाई रहेगी वो त्रुट, जो भी रेखा की, जैसे यहाँ पे जो ये रेखा है, इस रेखा की लंबाई त्रुटि आने पर, चुंबकीय दिक्मान अगर इसमें आएगा तो इसका मान जो है एंगल बदलेगा, लेकिन लंबाई पर प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो इसलिए यहाँ पे जो हम लंबाई निकाल रहे हैं वो जो ये वाला मान है हमारा पैंतीस डिग्री चालीस मिनट, जो कि चुंबकीय दिक्मान को अपने में समाहित किए हुए है, उसी मान से हम यहाँ पर कैलकुलेट कर ले रहे हैं। तो इससे कोई दिक्कत, लंबाई पर प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो चार सौ चौंतीस दशमलव आठ भागे कॉस पैंतीस डिग्री चालीस मिनट, तो ये हम भाग देंगे यहाँ पर, तो ये मान कितना आ गया, ये मान हमारा आ गया चार सौ चौंतीस दशमलव आठ भागे कॉस पैंतीस डिग्री चालीस मिनट। तो ये हमारा आ गया पाँच सौ पैंतीस दशमलव एक आठ नौ। ये हमारी रेखा की लंबाई आ गई। रेखा की लंबाई हमारी जो है वो इतनी आ गई। अब इसके बाद हम क्या करेंगे कि रेखा की लंबाई और जो यहाँ पे हमको सत्य दिक्मान मिला है, सत्य दिक्मान और रेखा की लंबाई की सहायता से हम जो आ, हमको पूछ रहा है कि ट्रू यामोत्तर के संदर्भ में निर्देशांक ज्ञात करिए, उसको अब हम ज्ञात करेंगे। अब निर्देशांक ज्ञात करने के लिए जो फार्मूला होता है अक्षांश बराबर, अक्षांश अर्थात Latitude बराबर यल कॉस थीटा, और जो भुजांक बराबर फार्मूला होता है वो होता है यल साइन थीटा। तो यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे हम। चूँकि यहाँ पे एक चीज़ और जानना ज़रूरी है, जो ये हमने ट्रू दिक्मान ज्ञात किया है अर्थात सत्य दिक्मान जो हमने ज्ञात किया है, ये सत्य दिक्मान हमारा 315 डिग्री उनसठ मिनट आया है। तो चूँकि हम होल सर्किल बियरिंग में मान नहीं रखते हैं यहाँ पर, इसको हमको रिड्यूस बियरिंग में बदलना होगा, तब हम मान रखेंगे। जैसे कि हमने पिछला वाला जो यहाँ पे 35 डिग्री रखा है, यहाँ पे हमने जो कैलकुलेट किया था, जो होल सर्किल बियरिंग में आया था, उस मान को हमने ना रखकर रिड्यूस बियरिंग वाला मान ही रखा था। तो इसको हम बदलेंगे रिड्यूस बियरिंग में। तो इसको रिड्यूस बियरिंग में बदलने के लिए हम क्या करेंगे कि जो ये पूरा 360 डिग्री बन रहा है, इस 360 डिग्री में से इसको हम माइनस कर देंगे।
करेंगे देखेंगे।
तो 360 डिग्री में से 315 डिग्री उनसठ मिनट जब हम घटाएंगे तो हमको कितना मिलेगा, 360 डिग्री माइनस 315 डिग्री उनसठ मिनट, ठीक है, 44 डिग्री एक मिनट आएगा ये। और ये हमारा हो गया नॉर्थ वेस्ट, नॉर्थ वेस्ट। तो ये हमारा, इसको पूरा कवर कर लेते हैं, ये हमारा आ गया रिड्यूस बियरिंग में। इस मान को हम यहाँ पर रखेंगे तो अब हमको अक्षांश जो है वो मिल जाएगा। यल का मान हमको पहले ही पता है कितना, पाँच सौ पैंतीस दशमलव एक आठ नौ गुणे कॉस, ये हो गया हमारा चौवालीस डिग्री एक मिनट। इसको हम हल करेंगे ठीक इसी तरीके से पाँच सौ पैंतीस दशमलव एक आठ नौ गुणे साइन चौवालीस डिग्री एक मिनट। तो ये मान हमारा कितना आएगा, इन दोनों मानों को हम यहाँ लिख लेंगे। इसको हल करते हैं हम, पाँच तीन पाँच एक आठ नौ गुणे कॉस चौवालीस डिग्री वन मिनट, तीन सौ चौरासी दशमलव आठ सात चार और तीन सौ पाँच सौ पैंतीस गुणे ये हमारा आएगा तीन सौ इकहत्तर पॉइंट आठ आठ पाँच। तो इस तरीके से जो हमारा अक्षांश और भुजांक है वो निर्देशांक के रूप में हमारा कितना आ गया, अक्षांश बराबर तीन सौ चौरासी दशमलव आठ सात चार और जो भुजांक है उस भुजांक का मान हमारा आ गया तीन सौ इकहत्तर दशमलव आठ आठ पाँच। तो ये दोनों हमारे हो गए आंसर।